नेक्स्ट क्वेश्चन 2001 का सवाल है। Question says 250 newton force is required to raise uh, 75 kg mass from a pulley. If rope is pulled uh, 12 meter then the load is lifted to 3 meter. हमें बताना है efficiency of the pulley system क्या होगी। हमारे ऑप्शन है 25%, 33.3%, 75 या फिर 90%। नाउ सबसे पहले तो समझते हैं कि अपने सिचुएशन क्या है, इस सिचुएशन में हो क्या रहा है, बिकॉज बहुत बार मैंने नोटिस किया है कि क्लासरूम में स्टूडेंट को समझ ही नहीं आता इस, इस सिचुएशन में हुआ क्या है। इस सवाल में सिचुएशन ये है कि ये आपका पुली ब्लॉक सिस्टम है, ये आपने यहाँ पे ब्लॉक ऐसे रखा है और आपका सिस्टम कुछ इस प्रकार है, मान लीजिए थीटा एंगल है कि आप इस पुली ब्लॉक को अब इस तरफ खींच रहे हैं। सो जब आपने इस पुली ब्लॉक सिस्टम में इस मास को नीचे लगाया है और इसको ऐसे खींचा है तो ये ब्लॉक ऊपर राइज हुआ 3 मीटर, इसको ऐसे बना लेते हैं, राइट। ये मास आपका राइज हुआ है 3 मीटर, राइट, और ये रस्सी इधर गई है 12 मीटर, राइट। सो और इस दौरान क्योंकि हमें पता है यहाँ पे पुली ब्लॉक सिस्टम है, ये तो mg है, यहाँ पे अपना लोड जो होएगा जिसको हम खींच रहे हैं तो लोड तो आपका इसका mg आएगा और यहाँ पे जो आपका एफर्ट हुआ वो mg साइन थीटा हुआ। तो सबसे पहले तो यहाँ देखते हैं कि आपका मैकेनिकल एडवांटेज कितना होएगा। सो यहाँ पे हम इसको जैसे क्लास में हम बात करते हैं मैकेनिकल एडवांटेज, मैकेनिकल एडवांटेज वो होएगा आपका load divided by effort. So आपका लोड डिवाइडेड बाय एफर्ट, इस केस में देखेंगे तो लोड अपना जो दिया हुआ है दैट इज लोड है अपना सेवेंटी फाइव के जी। सो लोड अपना हो गया seventy five into G divided by हमारा जो एफर्ट लगा वो आ गया 250 न्यूटन। तो अपना मैकेनिकल एडवांटेज हो गया 3 का, तो 3 गुना, मतलब हमें तीन गुना से एफर्ट कम लगाना पड़ा। So that is called mechanical advantage, right. अब उस केस में देखेंगे जो अपना डिस्टेंस ट्रेवल्ड हुआ है, इसका डिस्टेंस ट्रेवल अगर 3 हुआ है तो इसका डिस्टेंस ट्रेवल 12 हुआ है। तो उस डिस्टेंस ट्रेवल का रेशो जो आया, डिस्टेंस ट्रेवल्ड रेशो, वो आपका जो डिस्टेंस ट्रेवल का रेशो आया वो हो गया distance travelled by effort, effort distance divided by जो आपका uh, वो आया load distance, alright. So effort का डिस्टेंस हुआ है अपना 3 मीटर, नहीं 12 मीटर और लोड का डिस्टेंस हुआ 3, तो ये आ गया 4। नाउ बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपकी जो एफिशिएंसी आएगी, efficiency eta, that will be equal to mechanical advantage, या आपका मैकेनिकल एडवांटेज, इसको कैपिटल एम में लिख लेते हैं, डिवाइडेड बाय डिस्टेंस रेशो।
डिस्टेंस रेशो या कई बार ऑल डिस्टेंस रेशो, तो मैकेनिकल एडवांटेज है अपना और इसको मल्टीप्लाइड बाय 100 भी कर देंगे, सो ये अपने को परसेंटेज दे देगा। नाउ इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं नीटा मैकेनिकल एडवांटेज है अपना 3, डिस्टेंस का ratio 4 multiplied by 100, so this will be equal to 75%। तो इस केस में हम कह सकते हैं कि हमारी जो मैकेनिकल एडवांटेज है वो 3 है और डिस्टेंस ट्रैवल का रेशो जो है वो आपका, अ, 4 है और हमारी एफिशिएंसी है 75%। So based on this option number C would be the right answer.